नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। और दोस्तों यहां पे उत्तर प्रदेश bijli vibhag के द्वारा यहां पे संविदा में कंप्यूटर ऑपरेटर के भर्ती का जो नोटिफिकेशन वो जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों इस भर्ती के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। इसके लिए दोस्तों योग्यता आपकी जो है ग्रेजुएशन मांगी गई, उसके अलावा एडीसी है आपके पास, ट्रिपल सी है, कोई और कंप्यूटर कोर्स आपने कर रखा है तो इसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। वेतन अगर यहाँ पे बात करें तो लगभग साढ़े सत्रह हज़ार रुपये प्रतिमाह दोस्तों आपकी सैलरी रखी गई है। भर्ती आपकी जो है वो आपकी जिला Lucknow से निकाली गई है। क्लियर हो गया। तो दोस्तों इस भर्ती के बारे में बताऊंगा एज क्या लगने वाली है, ठीक है, कैसे प्रोसेस है इसका, कैसे आपको फॉर्म भरना है, सिलेक्शन कैसे होगा, ए टू जेड सारी जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ मैं आपको ले चलूँ, ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं दिखाऊँ उससे पहले मेरा आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम स्वतः मिलते रहे, आप मिस ना करें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक बार थोड़ा सा शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूं, उसके बाद मैं अभी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलूंगा और फुल नोटिफिकेशन भी यहां पे दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूं। जैसा कि आप दोस्तों यहां पे देख पा रहे हैं, ऑनलाइन सेवा योजना प्रबंधन प्रणाली उत्तर प्रदेश, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस कंपनी को दोस्तों टेंडर मिला हुआ है इस भर्ती को कंप्लीट करने के लिए। पद का नाम आप देख पा रहे हैं कंप्यूटर ऑपरेटर, विभाग का नाम है विद्युत। क्लियर हो गया दोस्तों। रिक्त पोस्ट करने की तिथि आपकी तेईस दिसंबर है दोस्तों, और आवेदन की अंतिम तिथि वो इकतीस बारह दो हज़ार बाईस यानी कि इकतीस दिसंबर दोस्तों रखी गई है। फॉर्म दोस्तों आज, आज शाम के जो है चार बजे से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। शाम चार बजे से लगभग दोस्तों आपके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। बात करें दोस्तों यहाँ पे आगे, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुल जो रिक्तियां वो दोस्तों रिक्त पद एक है। क्लियर हो गया। योग्यता की दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपका जो है देखिए ग्रेजुएशन मांगा गया है, क्लियर हो गया। उसके बाद ट्रिपल सी है, ए डी सी है, ठीक है। किसी भी जो है और कोई अन्य आपके पास जो है कंप्यूटर का डिप्लोमा है एक साल से रिलेटेड या छः महीने का, तो यहाँ पे काम कर जाएगा। क्लियर है। बात करें दोस्तों यहाँ पे देखिए पुरुष और महिला दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम दोस्तों यहाँ पे वेतन की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वेतनमान आपको देखने को मिल जाएगा सत्रह हज़ार। यहाँ पे देखिए आपको सीधा सीधा दिखाई दे रहा है सत्रह हज़ार दो सौ इक्कीस रुपये दोस्तों यहाँ पे सैलरी रखी गई है। एज आपकी अट्ठारह से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। तो क्लियर है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों अभी मैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलता हूँ और आपको दिखाऊंगा ऑनलाइन फॉर्म इसका दोस्तों कैसे भरना है और संपूर्ण जानकारी भी दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो बिल्कुल दोस्तों आप वीडियो पे बने रहें। क्लियर है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के लिए हमने सबसे पहले अपने फ़ोन में गूगल ओपन कर लिया है। गूगल ओपन करने के बाद हमको टाइप करना है सेवा योजना, ठीक है दोस्तों, सेवा योजना। क्लियर हो गया, ये हमने टाइप कर लिया है, ठीक है, सेवा योजना पोर्टल। क्लियर है। ये टाइप करने के बाद अभी हम क्या करेंगे दोस्तों, सीधा इंटर पे क्लिक कर देंगे।
जैसे दोस्तों इंटर पे क्लिक करेंगे आपके सामने साइड ओपन होगी, क्लियर है। नीचे की तरफ आएंगे, इस जॉब वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, अभी देखिए इसका जो लॉगिन वाला पोर्टल है आपका फ्रंट पेज वो ओपन हो जाएगा। ये इस तरह से क्लियर है। हम पहले से जो है रजिस्टर्ड है इस पर, तो हम सीधा लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये आप देख पा रहे हैं लॉगिन वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक कर दिया है। अभी हम यहाँ पे दोस्तों अपनी लॉगिन आईडी, पासवर्ड और यहाँ पे कैप्चा डाल के लॉगिन करने वाले हैं। क्लियर है। अगर आप नए हैं दोस्तों, पहली बार कर रहे हैं, तो पहले आप इसका रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए सेवा योजना पोर्टल पर, उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप खुद से करना चाह रहे हैं तो चैनल पर चल जाइए, आपको मिल जाएगा। ठीक है, कैसे आपको पूरा कंप्लीट करना है फॉर्म, हमने ऑलरेडी दो तीन वीडियो बना रखे हैं। यहाँ पे दोस्तों यूजर आईडी डालेंगे, यहाँ पे अपना पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना कैप्चा डालेंगे और यहाँ दोस्तों सबमिट वाले ऑप्शन पे इस पे दोस्तों क्लिक करेंगे। क्लियर हो गया। तो चलिए दोस्तों हम ये फिलअप कर देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने अपनी यूजर आईडी डाल दी है, क्लियर होगा। यहाँ पे अपना पासवर्ड हमने फिलअप कर दिया है, कैप्चा भी हमने पचहत्तर बीस यहाँ पे डाल दिया। अभी सीधा सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे हम लॉगिन कर जाएंगे। क्लियर हो। ये देखिए ऑनलाइन सेवा योजना प्रबंधन प्रणाली उत्तर प्रदेश, नीचे की तरफ आएंगे, सीधा हम भर्ती देखने वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो समस्त नौकरियों वाला विवरण जो आपको नीचे दिख रहा है इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, जितनी भी भर्तियां आपकी लेटेस्ट चल रही हैं दोस्तों संविदा पे सेवा योजना पोर्टल के माध्यम से आपके सामने दोस्तों सारी ओपन हो जाएंगी। क्लियर है। तो फॉर्म कैसे भरना वो मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, चलिए नीचे की तरफ चलते हैं। ये इस तरह से देखिए आपके सामने ओपन हो चुकी है। देख रहे हैं अंतिम तिथि इकतीस दिसंबर हो गया दोस्तों। विद्युत विभाग लखनऊ क्लियर हो गया। अभी तक कोई फॉर्म नहीं पड़ा। यहाँ पे देख लीजिए आवेदन अब तक प्राप्त आवेदनों की संख्या जीरो। शैली में बताया हूँ आपको सत्रह हज़ार तीन सौ इक्कीस। यहाँ से रिक्त विवरण आप देख सकते हैं और इसका जो फॉर्म है दोस्तों वो आप देख पा रहे हैं। इस पद के लिए इतने समय यानी कि आठ घंटा अट्ठाईस मिनट के बाद आवेदन कर सकते हैं। तो लगभग आठ घंटे बाद यहाँ पे दोस्तों आवेदन आज से शुरू हो जाएंगे। क्लियर है। यहाँ पे देखिए triple C A D C सब कुछ आपका मान्य है। क्लियर है। तो रिक्त विवरण अगर आपको देखना है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, इसका डिटेल में जो आपका जो नोटिफिकेशन है आपके सामने ओपन होगा, तो एक एक चीज़ आप आराम से पढ़ पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ठीक है, कंप्यूटर ऑपरेटर विद्युत विभाग क्लियर हो गया, एक पद है। यहाँ पर रिक्त पोस्ट करने की तिथि आपको तेईस दिसंबर दिखेगी, लास्ट डेट आपकी इकतीस दिसंबर है। और यहाँ पे देखिए शिक्षा का समूह आपको नजर आ रहा होगा कंप्यूटर में, यहाँ पे देखिए, ठीक है, नॉलेज ये आपका triple C A D C all subject कुछ भी है तो यहाँ पे वैलिड है। क्लियर हो गया। बात करें दोस्तों यहाँ पे देखिए तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, यहाँ पे आप देख लीजिएगा, क्लियर है। देखिए पुरुष और महिला दोनों अप्लाई करेंगे। सैलरी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ सत्रह हज़ार तीन सौ इक्कीस, अठारह से चालीस के बीच में एज होनी चाहिए। और इस सेक्टर में जिस पे आप अप्लाई करना चाह रहे हैं कम से कम तीन वर्ष का आपके पास अनुभव होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर तीन वर्ष का अनुभव आपने ऐड नहीं कर रखा अपने डैशबोर्ड में तो ये भर्ती आपको शो नहीं करेगी या ना आप अप्लाई कर पाएंगे। क्लियर है। जनपद लखनऊ से दोस्तों ये आपकी भर्ती निकाली गई है।
यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन है तो भी वैलिड है, एडीसीए ट्रिपल सी कुछ भी है तो। और टाइपिंग यहाँ पे दोस्तों आपकी hindi में, hindi में टाइपिंग दोस्तों 35 यानी कि 35 शब्द प्रति मिनट में दोस्तों यहाँ पे आपकी टाइपिंग भी मांगी गई है। क्योंकि आपको कंप्यूटर ऑपरेटर के तो 35 शब्द यहाँ पे 35 वर्ड, ठीक है, 35 वर्ड प्रति मिनट यहाँ पे दोस्तों आपको टाइपिंग भी करनी पड़ेगी। क्लियर हो गया। तो ये इस तरह से भर्ती है दोस्तों। तो अगर आप इसको अप्लाई करना चाह रहे हैं तो लगभग आठ घंटे बाद इसका जो है दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो रहा है। इस भर्ती के लिए कोई भी पेपर नहीं होगा, एक चीज़ समझ लीजिए, ठीक है। जितना जल्दी जैसे भर्ती शुरू होगी, जो जितना जल्दी यहाँ पे दोस्तों फॉर्म को अप्लाई कर देगा और उसको टाइपिंग के लिए दोस्तों बुलाया जाएगा। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ें हैं। ये देखिए बहुत से लोगों का कहना है कि हम बहुत से फॉर्म भरे लेकिन नहीं आया, तो ये जरूरी नहीं। एक पोस्ट के लिए मान लीजिए पाँच हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा तो जरूरी थोड़ी पाँच हज़ार बुलाया जाएगा। इस एक में, इस पाँच हज़ार में से एक या दो या तीन या चार बच्चों को बुलाया जाएगा, इसी में सिलेक्शन हो जाएगा जिसको, जिसकी टाइपिंग सही होगी। क्लियर हो गया। तो ये इस तरह से है दोस्तों भर्ती। इस पर कोई भी एग्जाम नहीं है, सिर्फ आपकी टाइपिंग होगी, ठीक है, और डॉक्यूमेंट भी वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको जॉब ये दे दी जाएगी। क्लियर है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार की जो संविदा भर्तियां गवर्नमेंट की तरफ से निकाली जा रही है स्वतः प्राप्त होती रहे, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।